पालगर जिले के वालिव छेत में रहने वाली एक महिला ने अपने चोर पती के मरने के पस्चार अपने पती के गिरोह के तीन चोरों से अनेपिक संबंद बनाए रखा इन में से तीनों में विवाद हुआ जिसके कारण तीपू नेपाली नामक एक साथी दाग की हताओडे से मार कर हत्या कर भी इस मामले में वालिव पुलिशें ने दो अपराधियों को गिरफतार किया है पुलिश के गिरोह में खड़े यह हैं प्रताप तैगी और अंकुष यादोजी ने आगरा से गिरफतार किया गया मिर्टक को दोनों अपराधियों ने शराब पिला कर हथाओडे से मार कर मौत के घाट उकार दिया इस घटना के बाद दोनों आगरा अपने परिवार के साथ फड़ार हो गये वालिव पॉलिस स्टेशन को मिर्टक के हार पर पुष लिखा हुआ दिखा जिसके आधार पर यह पताचलक मिर्टक नीपू नेपाली इस है इस जानकाई से खून की वार्दात में लिप्तता अपका धियों तक पहुंचा दी इस रिष्टर हुआ था तो उसमें एक अन्मों डेट बॉड़ी हमें मिली थे हाईवे पे चिंचोटी पे तो हमने बहुत जगह पर हर पुलिस स्टेशन में डेट बॉड़ी का आलूमत लिया लेकिन कोई तरह भी मिसिंग रिजिस्टर नहीं हुआ था उसकी वैसे वह कोन है वह मालूमत नहीं पढ ऑफ ऑथा आइसा हमें मालूमत मिला तब हमने उसको पुराने केशिस के उसके निकाल कर उसका रिकॉर्ड जब चेक किया तो उसमें वह बातप डेट से Обकर जो निशानि था उसके बर्हबर सेंट रही बुड़ीन के फिर बाद में उसके पिताजी को बोलाइस दिर पास इन मुझे ऐसा बोला कि वो जेल में है तो फिर हमें आगे ऐसा मालूमत मिला था कि यह जो खून है उसके दामात नहीं किया था और उसके साथ में कमकुष यादो बोलके लड़का है वो दोनों मिलके उसका खून किया था तो हमने हमकुष यादो को पहले आरेश्ट किया हमकुष कि आसोभी आ twentवी आक्राव में से लेकरा है। दोनों बीख हम युज पलिफ का में तो यह गोर है। और वो दोनो आ मैं कुलिश किष्ट्रियमान में की जिस हतोड़े से उस क्वून की असरते मारने तो वह नहीं हमें रिकॉर था। तो इस मर्डर का वजा हम उन से कुछा तो उसमें ऐसा था कि इनके साथ यह सब चूरी करते तो इनके साथ में अवरोग चौर था वो उसका रोड ऐक्शेंट में मौत वा थै चार पाज मैने पहले उसके आवरोग के साथ यह तीनों अरोपी का नाजह संबन थे तो उसी के कि अर्ष्ट किया है आठ तरीकर उनका पूलिस के स्टटे माच रहे हैं जो अरूपी यह भी गुनिया गा रहे हैं किस तरह के किसस है गरपुड़ी की केशे से तिन्सो पंचन अदरणों के केशे प्यागी के उपर